नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आज जब आर्यन खान की गिरफ्तारी को एक बार फिर से आगे बढ़ा दिया गया है तो इसके बाद अर्नब गोस्वामी का बहुत ही खतरनाक गुस्सा आज आर्यन खान पर फूटा है। तो आप सभी इस वीडियो को बहुत ध्यान से और अंत तक देखिएगा, क्योंकि मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे अर्नब गोस्वामी ने आज फाइनली अपना गुस्सा निकाल ही दिया आर्यन खान पर, और उन्होंने बताया कि जो आर्यन खान है वो कितना बड़ा दोषी है और आखिर इसे क्यों लंबी सजा होनी ही चाहिए। जी हाँ, आपको बता दें, लगातार देखने को मिल रहा है कि आर्यन खान की गिरफ्तारी को लेकर एनसीबी की टीम एक्साइटेड है और एक के बाद एक बड़े और तगड़े फैसले भी ले रही है, जिससे निश्चित तौर पर आर्यन खान के साथ साथ शाहरुख खान की भी परेशानी बढ़ रही है। और ये कहना गलत नहीं होगा कि आर्यन खान को एक बार फिर से लंबे टाइम तक जेल में रहना पड़ सकता है और हो सकता है कि दशहरे के साथ साथ अब आर्यन खान की जो दिवाली है वो भी जेल में ही बीते। अब इस पर अर्नब गोस्वामी का बड़ा बयान आया है, उन्होंने क्या कहा है जानने के लिए बहुत ध्यान से और अंत तक देखिएगा। जी हाँ, आपको बता दें, अर्नब गोस्वामी का गुस्सा फूटा है और उन्होंने कहा कि एनसीबी की टीम क्यों नहीं आर्यन खान को लंबे टाइम तक जेल में। उन्होंने कहा, जब आर्यन खान के पास से ड्रग्स मिला है तो फिर बार-बार ये जमानत याचिका दायर करके एनसीबी का और कोर्ट का टाइम क्यों जायज कर रहे हैं। उन्होंने कहा, अगर एक बार फिर से ये जमानत याचिका दायर करेंगे तो हम यही देखना चाहेंगे कि एक बार फिर से उनकी याचिका खारिज हो। उन्होंने कहा, आज के टाइम पर बॉलीवुड वाले पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि आर्यन खान को जेल से बाहर निकाला जाए, लेकिन उस टाइम पर इन्हीं बॉलीवुड वालों को सांप क्यों सूंघ गया था जब सुशांत सिंह राजपूत को खत्म किया गया और बहुत सारे सबूत मिले जिससे ये साबित हो रहा था कि सुशांत को खत्म किया गया है, लेकिन फिर भी उनमें से किसी भी बॉलीवुड के बड़े कलाकार ने एक भी बार ये नहीं बोला कि सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिलना चाहिए। आज के टाइम पर जब आर्यन खान जेल में है तो पूरे बॉलीवुड में एकता नजर आ रही है, तो फिर सुशांत के साथ नेपोटिज्म क्यों हुआ? तो इस तरह से अर्नब गोस्वामी ने सवाल उठाए हैं और उन्होंने कहा है कि आर्यन खान के पास से अगर ड्रग्स मिला है तो आर्यन खान को लंबी सजा होनी ही चाहिए। और उनका मानना है कि जो भी भारत के अंदर रहकर और ड्रग्स को बढ़ावा देता है, फिर वो चाहे एक बड़ा सेलिब्रिटी किड्स क्यों ना हो, उसको जल्द से जल्द गिरफ्तार करके और जेल में डालना चाहिए और उस पर सख्त से सख्त फैसला होना चाहिए। तो अर्नब गोस्वामी का ये जो बयान आया है, इसके बाद दोस्तों सियासत तेज है और ऐसा लग रहा है कि आर्यन खान को अब लंबे टाइम तक के लिए जेल में रहना ही पड़ेगा। मैं आपको बता दूं कि लगातार आर्यन खान को छुड़ाने की लाख कोशिश तो की जा रही है, लेकिन एनसीबी की टीम का जो पलड़ा है वो हमने पहले भी बताया था बहुत भारी है। एनसीबी की टीम के पास कुछ पुख्ता सबूत हैं जिसके आधार पर एनसीबी की टीम हर बार ये साबित कर पा रही है कि आर्यन खान रियल में एक बहुत बड़ा दोषी है और वो ड्रग्स पार्टी में पकड़ा गया है, ये कोई छोटी बात नहीं है। और इसी वजह से कोर्ट तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हर बार आर्यन खान की जमानत याचिका को खारिज कर दे रहा है और हर बार आर्यन खान को एक बार फिर से झटका लग रहा है और वो जेल के अंदर बंद हो जा रहा है। अब देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि इसके बाद शाहरुख खान अगला कौन सा बड़ा कदम उठाते हैं और कैसे वो अपने नशेड़ी बेटे आर्यन खान को जेल से निकालने का प्रयास करते हैं। लेकिन जो एनसीबी की टीम है वो हर बार बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है और इसी वजह से आर्यन खान को हर बार जेल के अंदर ही रहना पड़ रहा है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।